हेलो फ्रेंड्स आप हमें लाइव देख motion क्रेंग QLR करेंगे तो प्रेंड्स यह हमारे पास एक परकार का a सेफ्टी डीवाइस जैसे आपको नाम से ही पता चल नहीं करेगा तो फ्रेंड्स ये आपको पूटक्ट जो है ओनलाइन अमजोन पर मिल जाएगा तो फ्रेंड्स ये जो है आपको दो परकार से फायदा करेगा मैक्सिमम एक तो फ्रेंड्स अगर आपको कुछ डाउट हो कि भाई हमारे स्लेंड्र में कितनी गैस है खतम होने वाली है कि नहीं तो ये आपको एडवास में बता देगा कि भाई आपका सेलेंडर अगर रैड लाइन जोन में आ रहा है या और जोन में आ तो इसका मतलब है से करने हैं अगर आप इसको गैस सेफटी डिवाइस की तरह नहीं यूज्ज करना चाहते हैं बट यह जो है आपका घैस मेजरिंग डिवाइस या गैस के खतम होने से पहले का डिवाई बता सकता है एक परकार का अलारम टाइप है तो आप इसको यूज कर सकते हैं और इसको यूज करना बहुत ही आसान है बहुत ही सिंपल है आपको करना क्या है जैसे आप अपने गैस का जो हमारा चोले का जो रेगुलेटर होता है उससे पहले आपको इसको लगाना है तो बहुत सिंपल यह वाला जो पार्ट है आपका यहां पर इसके उपर चला जाएगा और उपर जो है आपका रेगुलेटर आएगा इसको एक्टिवेट करने के लिए जो है फ्रेंड्स आपको जो है यह गैक्ज बाइल को जब थोड़े सेकिंड के लिए प्रेस करना पड़ता है यह देखिए अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहां पर दो छोटी छोटी यह निप्स बनी हुई है इसको अपने थोड़ा सा प्रेस करना पड़ता है तो इससे जो है एक्टिवेट हो जाएगा और फ्रेंड्स इसका जो जो बहार निकल कर आता है तो यह चूला आपका बंद हो गया तो आप कहीं चले गए तो इससे गैस फिर रिस्ती रहते हैं निकलती रहती है अगर यह डिवाइस होगा तो यह जो है गैस को आटोमेटिकली बंद कर देगा आप इस डिवाइस को परफेक्ट ना समझे इतना जो है फ्रेंड्स कि अगर गैस बहुत कम लीक ओर से थोड़ी थोड़ी लीक हो रही है फिर यह डिटेक्ट नहीं कर पाएगा अगर इसके आसपास पास जंग लगे वही चीज या कोई चीज वाइब्रेट कर रही है तब भी यह गैस की लिकेज को डिटेक्ट नहीं कर तो यह चार-पांच कंडिशन इन्होंने बताई हैं अगर यह कंडिशन हो रहा है तो फिर यह काम नहीं करेगा बड़ हमारे साथ से लगता है कि यह ठीक ठाक है बड़ हमारी फिर भी एडवाइज है कि आप अपनी गैस सेफटी की जो आप सोचते हैं इसके भरोसे ना रहें पुरी तरह से आजकल जो है एक परकार का गैस मेजरिंग इलेक्ट्रिकल डिवाइस भी आगया है सेंसर भी आगया है वो भी आपको ज़्यादा महेंगा नहीं पड़ेगा दो या डाही जार का आएगा वो क्या करता है अगर लपीजी गैस लीक करेगी तो आपके मोबाइल पर अलाइड आ जाएगा वो थोड़ा सा इससे ज़्यादा एडवास है आप चाहों तो वह भी लगवा सकते हैं तो फ्रेंड इसका जो मैक्सिमम जो यूज हम करना चाहते हैं वह है कि आप अपनी गैस की सिलिंडर खतम होने से पहले आपको अलारम मिल जाएगा और कई बा वो कई बार जलती नहीं है मतलब जैसे मोसम ठंडा है या कुछ और कारण है कि हमारे चूले में ही खराबी आगी और हमारा वो चल नहीं रहा तो आप जो है इस डिवाइस से पता लगा सकते हैं कि आपके सिलिंडर में एक्चुल में कितनी गैस बची है और फ्रेंड्स वरं अगर आप इनके यूजर मैनुल को पड़ोगे तो इसमें साफ साफ लिखा है कि सेलर के साइन होने चाहिए कस्टरमर के प्रोपर साइन होने चाहिए तो हमें नहीं लगता कि हम जैसे ओलाइन खरीद रहे हैं तो ओलाइन वरंटी आपको प्रोपर शायद ना मिले तो फ्रे से खरी सकते हैं हम वीडियो के निचे लिंक डाल देंगे और अगर आप चाहू तो आप जो है गैस के जो चूले हैं टू फ्लेंदर फ्लेंद बर्नर वो भी आप ऑलाइन अमजोन से मंगवा सकते हैं और फ्रेंट्स इसके अलावा जो है आजकर जो है आपको लोकल और हमने देखा है सभी घरों में जो है यह आ चुकी है अगर आपने अभी तक इसको नहीं खरीदा है तो आप इसको खरी सकते हैं वैसे लोकल मार्केट में जो है यही चीज आपको 200 से लेकर 300 रुपाय तक पर जाएगी हमारा एक पाइप टूड़ गया है तो हम इसको ठीक कर सब्सक्राइब का गैस एलपीजी गैस ट्रोली जो है ओलाइन मंगवा सकते हैं यह देखिए इसमें जो है आप एक ही हाथ से अपने चूले जो गैस का सिलिंदर है अपने मतलब रसोई तक ले जा सकते हैं तो यह इसका फाइदा होता है तो हम जो है नेक्ट पार्ड में जो